हाई लो फ्रेंड्स हब सब का ओल फिल कमाज चैनल में स्वागत है और आज हम लोग 44-44 कीट के किस प्रकार से step by step जाँच करते हैं उसके बारे में जानेंगे तो इस वीडियो के माध्यम से हम लोग है किस प्रकार से 44-44 कीट के हम लोग जाँच करते हैं और पिर आने वाले विडियोमें हम लोग ये समझेंगे किस प्रकार से step by step किस प्रकार से जाँच करते हैं इसके लिए सबसे आप ये जानी है कि 44-4 小ि और पहले चाहींल इता है उसाथ तो 444当 यहांदधर 444 is का प्रियुट की जाता है ह। देखिएगा कि ट्रांजिस्टर का पर्योग और यहां साहां तर दूस्रे चैनल utiliser के लिए जू हैME प्रियोग किये हैं यह इसकिर के लिए कम करेता उसी प्रकार से एक आईसी आपका चोलब के सालिए काम करेगा तो इस प्रकार से लिफ्ट राइंट दो चैनल के कीट के साथ बने होते हैं, तो हम लोग केवल एक ही चैनल के बारे में समझेंगे, जब एक चैनल के बारे में हम समझ जाएंगे, तो सेम टू सेम दूसरा चैनल भी बना होता है, तो दूसरा भी चैनल को अब भगासानी पुरबग जो है, रिपेरिंग कर पाएंगे, समझ तो देखिए सबसे पर 44-44 की लिखे हुए भाग को सामने और लेक को नीशे करेंगे और नीशे करके जब देखेंगे तो यहां से पी नंबर 1 की स्टाट होगा है एक दो तीन चारीस प्रकार से कुल मिला करके 14 पिन बने होते हैं तो किसी भी आइसी को प्रियोग करता समय चार पिन होता है तीन और आठ और चौदा नंबर पिन को निगेटिव सप्लाई देते हैं जबकि यह गारा नंबर को पोजेटिव सप्लाई देते हैं तो बैटरी से आने वाला सप्लाई हो या ट्रांसफार्मर के दोबारा एलमिनेटर बना करके बारब होल्ट जो डीसी आठ को और तीन को इसके अलावे इस आइसी में क्या हम लोग जानते हैं कि इस आइसी का इनपुट पिन उसे कहते हैं जिसमें कमजोर सिगनल देते हैं तो इस आइसी का इनपुट पिन दो होता है दो में कमजोर सिगनल देते हैं और साथी साथ पिन नंबर छे भी बुट हो करते हैं जो कि पहले जान चुकिए इस वीडियो के माध्य हम से यह समझेंगे कि किस प्रकार से जाज करेंगे तो देखिए जाज क्या करना है कि पोजेटीव पीन कौन होता है तो पिन नमबर 11 पर जीतना सप्लाई मिले उसके ठीक आधी सप्लाई नमबर 11 मिलना चाहिए तो दस और 12 होता है क्योंकि 10 और 12 से सिग्नल निकल करके स्पीकर को जाता है तो पोजेटीव पिन कि ठीक आधी सप्लाई i.c. के आधी सप्लाई i.c. के आध्पुट पर जाता हैं अगर मिले तो यह मानेगे कि i.c. लगभग सही काम कर रहा है i.c. सही ह कब है जब पोजेटिव पिन की आधी सप्लाई आइसी का आड़पुट पर मिले कानेकार थिये है कि अगर यहां पर बैटरी के द्वारा बारा भूल्ट दिये है तो उसके ठीक आधी सप्लाई आडपुट पिन नंबर दो सॉरी दस और बारा पर हमको छे भूल्ट की अगर इनपुट पीन नंबर इसका दो परियुग मिला गया है छे का तो प्रियोग किया नहीं है, लेकिन 6 का प्रियोग नहीं करके, किवब्प वकर यू कर घहा गया है तो हमको खाने लेजिए हमारे 44-40 IC और इसे रिलेटेट सभी से कमपोनेंट बिल्कुल सही काम कर रहे है। speaker speaker की तारवेगर सब सही है अगर पलस्पीन की आधी सप्लाई आडपूट पर मिले फिर भी आइसी के input pin को चुने पर तो हम लोग speaker की तारगी जाच करते हैं और अगर यहां पर hybrid हो जाए कहां तो इस is equal input pin दो को चुने पर touch करने पर हमको को मिलना चाहिए यहाँ ग्रीड अगर हाई ग्रेड मिल जायए तो यह मानेंगे कि यहाँ से लेकर यह तक भी भाग बिल्कूल सही है इसके बाद अब यहां बेस स्रेवल सर्कीटे जाच करते हैं बेस त्रेवल सर्कीट कि देखिएगा कि कि ट्रांजिस्टर लगा होता का है नि ऐस और है फ्रिकर सिभक के इंप्लिफाइ करने लिए ट्राइश स्के बारे में लोग पीछली व्लिंद sürना के इसितार करते हैं कि इस वाई किसे द्रीच करें यह समझेंगे जब हाइग यहां मिल जाए तो वही हाई grad escuch के एक फिर मेलना चाहिए और अगर पर बीच वाले पर मिल जाए तो एक नंबर पर मिलना चाहिए यहनि की टर्मिनलनल मुंबर वяет लोन होगा उस पर मिलना चाहिए यहलम को फूल करेंगे तौबाई भाईलम को फूल करते हुए ही यहाँ पर हाई ग्रीड की जाज करना है ऐसा लिए कि भाईलूम को आप मिनिमम कर देजिए जीरो कर देजिए जीरो लेबल में कर देजिए और यहाँ पर हाई ग्रीड आप जाज करेंगे खराबी किसकी होगी तो वालूम कंट्रोल की होगी और यही हाई ग्रेट की मतलब है कि तेज घर घर तरतर की आवाज ये स्पीकर से निकलने चाहिए चुने पर टच करने पर किसी स्कूर्डाइबर के द्वारे चुम्टी के द्वारा और यहां पर जब हाई ग्रेट मिल है तो यहां पर हाई ग्रेट मिले यहां नहीं मिले तो यह रेजिस्टेंस खराब होगा अगर यहां मिले यहां नहीं मिला हाई ग्रेट तो यहां पर हाई ग्रेट मिल जाए तो यहां से लेकर यहां तक का भी भाग जो है बिलकुल सही है तो यहां पर हमको चेक करना है क्या चीज तो हाई ग्रीड और इस प्रकार से अगर हाई ग्रीड यहां तक मिल जा तो यह मानेंगे कि यहां तक का विभाग जो है इसकी बाद यह ट्रांजिस्टर को काम करने के लिए भोल्टिज भी देते हैं जो कि पिछलों वीडियो के माध्यम समलख समझ चुके हैं तो इसके कुल्Яक्टर को देते हैं यानि कि लग बग साऴे 5 वल्ट की सप्लाई देते हैं तो ट्रैंजिस्टर कई को तो क्ल्यक्तर को अगर शप्लाई प्राब तो नहीं हो तो क्या करना है तो दिखेंगे यह 12 वल्ड का लाइन है 12 वल्ड के लाइन से 1 कwy नोhr के सप्लाइब मिलने चाहिए अगर बारा मिले दस नहीं मिले तो यह रेजिस्टेंस यह खराबी होगी रेजिस्टेंस बदल दिए फिर भी यहाँ पर अगर तस भूट नहीं मिले तो यहाँ पर फिल्टर करने के लिए जो केपिसिटर लगा होगा तो ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पर हमको हाई ग्रीड हाई ग्रीड कहां से तो ऐसे होते हुए ऐसे होते हुए यहाँ पर हाई ग्रीड साथी साथ वोल्टेज भी जाज करना होता है तो वोल्टेज अभी समझे कि यहां से 12 वोल्ट के लाइन से एक रेजिस्टेंस के द्वार यहाँ पर हमको 5.5 Volt मिलना चाहिए तो transistor के collector पर अगर 5.5 Volt और Hybrid मिल जाय तो यह मानेंगे के यहां तक सही इसके बाद इस transistor के base पर चले जाएगे अगला जाँ करेंगे collector के बाद transistor के base पर चले जाएगे और base पचे करना है आपको 0.65 Volt इसके base पकचे करना है एक से भी कम पर और अगर वेस पर आपको वोल्ट नहीं मिले कितना वोल्ट तो 0.65 वोल्ट यानि कि एक से भी कम वोल्ट मिलना चाहिए और अगर यहां पर वोल्ट नहीं मिले तो उस इस्तिती में आपको यहां से यहां तो यहां पर वोल्ट कहां से देते हैं तो यह जो 5.5 वोल्ट मिलत यह वोल्टेज नहीं मिले तो यह तो इस रेजिस्टेंस के खर prol비 होगी और यहां कौ से कोरण बढ़ जाए तो उस तितीटि में यहां से यहां लगा हुआ है आपका सहेत आलीस कीलो ओम का 247.000.000,000 का रिजिस्टेंस के खरuj और यहां का अगर वोल्टेज किसी कारण बस बढ़ जाए तो उस सिस्तिति में यहां से यहां लगा हुआ है आपका 47 किलो ओम का फोर्टी सेवें किलो ओम का रजिस्टेंस की खराबी होगी अगर वोल्टेज अकर नहीं मिले तो पोजेटिव लाइन से लगे हुए रजिस्टेंस की खराबी होगी यह रजिस्टेंस बिल्कुल सही है फिर भी यहां पर वोल्टेज नहीं मिले तो यहां पर निगेटिव लाइन से लगा हुआ यहां पर मिलना चाहिए हमको 0.65 भोल्ट यानि की एक से भी कम भोल्ट मिलना चाहिए अगर यहां पर भोल्टेज मिल जाए तब हमको क्या चेक करना है कि जो यहां पर हाइग्रीड मिलता है हाइग्रीड का मतला भी कि तेज का खटाट की आप आज वो कहां से आया तो हम लोग अभी थोड़ा दर पहले मिला थे कि यहां से हाइग्रीड इसको भालूम को फूल करते हुए यही हाइग्रीड हमको यहां मिलना चाहिए जब यहां पर मिले तो वही हाइग्रीड है आप पर अगर यहां पर हाइग्रेड मिले टांसिज्टर के बेश भेज पर हाइग्रिड को होगी कि यहां पर भेरी हाइग्रेड मे क्या चीज यहां से यह एक कैप्पेशिटर लगा होता है 4.7 में 63 वोल्ट का नगा हो ता केपिसीटर के दुबारा यही भेरी हाई गिरेड फिर एक रजिस्टेंस के दुबारा इस ट्रेवल कंट्रोल के बीच वाले पर भेरी हाई गरेड मिलना चाहिए अगर यहां पर very high-grade मिले और इसके बीच वाले terminal के भर रहाई ग्रेट नहीं मिले तो यह अगर यहां पर नहीं मिले यह तो यह यह不對 Candle उगर यहा को हमको आई मिलना चाहिए फैसे होग तो यहां पर हम总 भूर को क्या ज्याज चाहिश करना होगा यहां छान तर्फिर में सब्सक्राइब 107 ऐह ही इससे नौ फ्र फोर कि पॉंटसेवेंड पर हम को मिलना चाहिए क्या चीज है तो मिलना चाहिए भेरी हाई ग्रेड मिलना चाहिए और अगर बीच वाले पर भेरी हाई ग्रेड मिल जाए तो उस इस्तिती में इसको जब फूल करेंगे तो वही भेरी हाई ग्रेड यहां मिलना चाहिए इसको जब मेक्सिमम लेबल पर कर देंगे तो वही भेर हाई ग्रेड यहां मिलना चाहिए अगर यहां मिले यहां नहीं मिले भेरी हाई ग्रेड है तो यहां मिलना चाहिए हमको भेरी हाई ग्रेड और जो भेरी हाई ग्रेड यहां मिलता है जब इस बेस को फुल करेंगे तो वही भेरी हाई ग्रेड यहां से यहां मिलना चाहिए प्राप्त नहीं हो तब फूल करने पर और जब यहां पर मिल जाए तो यहीं भेरी हाई ग्रीड ऐसे होता हुए एक 10 किलो ओम के रजिस्टेंस के द्वारा इस बेस और ट्रेवल कंट्रोल के इंपुट जो पॉइंट होता है उस पॉइंट पर हमको मिलना चाहिए भेरी हाई जब यहां मिले तो यहीं भेरी हाई ग्रेड बेस और ट्रेवल कंट्रोल के इंपुट पॉइंट पर मिलना चाहिए और साती साथ जो यहां पर भेरी हाई ग्रेड मिल जाए तो यह मानेंगे कि हमारा पूरा विभाग जो है बिल्कुल सही काम कर रहे हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि बेस कंट्रोल सही रुप से काम नहीं करता है या ट्रेवल कंट्रोल सही रुप से काम नहीं करता है तो अगर बेस कंट्रोल सही रुप से काम नहीं करे तो इसकी भी हम लोग जाज कर सकते हैं कि बेस कंट्रोल खराब है कि नहीं खराब है ट्रेवल उन्हों को टच करेंगे और यहां पर audio देंगे audio कहां से देंगे तो इस परकार का Bluetooth module ले लेंगे Bluetooth module को काम करने के लिए पांच बोल्ड की supply देते हैं तो पांच बोल्ड की supply कहां से देते हैं तो हम लोग जानते हैं कि इस kit में ही already 78.05 regulator IC लगा होता है जिसके दोरा 5 बोल्ड बनता है तो यहां पर इस सर्कीट डिग्राम में देखेंगे कि यहां साइसे होता हुए 78.05 यहां पर जो है regulator IC लगा होता है इस IC के पी नंबर एक को अन्रेगुलेटेड सप्लाई देते हैं 10 से 12 बोल्ड की supply देते हैं और यह IC क्या करता है तो अपने पांव नंबर 3 से पांच बोल्ड फिक्स निकालने का परता है और यहीं पांच बोल्ड निकाल करके क्या करते ह यह जब इस Bluetooth module को जब supply दे दिया जाता है और इसके साथ जब USB का connection करते है यह Bluetooth का जब signal प्रदान करते है यह FM रेडियो का signal प्रदान करते है तो वही signal क्या होता है कि इसका जो है जो output जो terminal होता है जहां पर il और out लिखा होता है left right के channel का signal out होता है यहां का signal ही उठा करके क्या करते हैं कि यहां देते हैं यहां देते हैं तो अगर यहां signal दे दिये signal देते हुए और हम लोग जो है इस बेस ट्रेवल की जाच कर सकते हैं जब इसका connection कर देंगे यहां पर जो है audio देंगे इस से निकलने वाला इस बुलूत मडूल से और ट्रेवल सही रुप से काम करना ही कि नहीं करें इसकी जाच कैसे करेंगे कि यहां पर audio देते हुए फूल करते हुए जब यह दोनों टर्मिनल को touch करेंगे यह दोनों को touch करने पर मोटा आवाज का लेवल बढ़ जाए और इधर करने पर मोटा आवाज का लेवल घट जाए तो यह मानेंगे कि यह बेस आर से इसमें एक नंबर और दो नंबर पॉइंट को जब आपस में टच करेंगे किसी स्कूड Berg तो पतला अवाज के लेवल बढ़ जाना चाहिए और दो नंबर तिंक नंबर को टच करने पर पतला आवाज का लेवल गट है तो यह मानेंगे कि यह इधर का सब सर्कुट सही है माल लिजिए कि इसको दोनों को टुच किये और लेवल बढ़ जाए पतला आवाज का और इसको टुच करने पर लेवल नहीं बढ़े तो खराबी आपको इस सर्कुट से सम्मंदित होगी इसी प्रकार से जब यह दोनों को टुच करेंगे तो लेवल बढ़ना चाहिए कौन लेवल तो मोटा आवाज की लेवल बढ़ना चाहिए अगर नहीं बढ़े यहां पर बढ़ना चाहिए तो यह कैसे बढ़ेगा तो मोटा आवाज तो यहां देते है तो यहां से लेवल बढ जाना चाहिए मोटा अबाज की लेबल घटना चाहिए अगर नहीं घटे तो उस इस्तिति में आपको यह फिडबेक लाइन है इससे रिलेटिट कंपोनेंट की खराबी होगी और अगर चीम्टी से दूने को टच करने पर इधर जो है मोटा आवाज की लेबल बढ़ जाए इस उसी प्रकार से इसको भी जाज कर लेंगे कि अगर यह दोनों को टच करने पर पतलावाज के लेबल बढ़ जाए और इधर लेबल घट जाए और फिर भी अगर ट्रेवल के दवारा घुमाने पर पतलावाज कम ज्यादा नहीं हो तो खराबी ट्रेवल कंट्रोल के इस प्र झाल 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 झाल